है तो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे इस नए पौड कासमें और इस पौड कासमें हम करने वाले हैं हमेशा की तरह जैसे हम करते रहते हैं हॉरर बाते क्योंकि आज हमारे साथ हैं तीसरी बार दरील वन दीपक भाई क्या हाल आपके बढ़िया भाई आप पहले गैस्टों तीसरी बार है ट्रेक मार रहे हैं और भाई से अभी हमने चौती बार का प्लैन भी अभी बन चुकर है अभी बाते करने वाले इल्लुमिनटी के बारे में आस तक इंटरनेट पे नहीं है क्योंकि हमने डीप रिस्टरच करें आधे मुल्टी वर्स के बारे में और भाई की जिसमें एक्सपर्टी आधा इस वाल्डिल लाइफ उसके बारे में थोड़ी बाते करेंगे बढ़ अभी जो पॉजिटिव एनरजी है ना भाई वो बहुत जादा बहुत जादा बेस्ट है और मैं दो तीन पोड़कास्ट में और गया हूँ अब उनको शायद बूरी लगेगी यह बात लेकिन भाई मेरे को कहीं ऐसा औरा नहीं मिला इतना कमफर्टेबल और इतना पॉजिटिव भाई शेर आदमी हो आप तो मजात है जब भी आपके साथ बैठते है ना भाई आपसे हमें बहुत एनरजी मिलती है कि रह देख लेंगे क्या मैं एक दो पोड़कास में गया मेरे को आपे बिल्कुल जाके ऐसे बैठ गया तो मेरे को औरा नहीं फील हुआ है यहां पे आप आप तो मेरे ट्रिप लेते हैं तो वही बात तो भाई जन्ता से गादू फटा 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 ते हेड़फोन ले आप अज को पॉड़कास बहुत इंट्रस्टिंग होने वाले हर बार की तरह जो हम भाई की साथ करते हैं और बिना किसी देरी के चालू करते हैं बाई बताओ क पानी पी ने आता है अब वहां पे जा रहे थे मैं और मिरसाद राकेश था अब रात के दो या धाई बज़े थे हमारा शाहिद यह दूसरा चक्कर था चालीस किलोमेटर की रोड है बन साइड तो असी किलोमेटर है राउंड एक और हम एक रात में कम सेका पांच चकर मारत कि भूड मृट हुड़ा था चल बना सबात हुटा कर दो ने उसके बढ़ी डारी कि दी उसकी इतना इतना क्यूंब पहली वर ध्यान से नहीं देखा और उन्हारी सब्सक्राइब है और ने हमाने यह कर रहा थे जोड़ा दारुभार को क्योंकि ऐसा हो भी नहीं सब कि यह ताइगर जोन या लापड जोन में से खड़ा है वो भी इस टाइम पर मेरे गाड़ी साइड से कट मार के आगे निकल गया अब मारा फिर से एक चक्कर था उधर से आते वे भाई वो बंदा रोड़ पे बीश में लेटा हुआ है तो बापस आते हैं अपने सोचा नी कि भाई मिल सकता है जाओी मत वहाँ पे इतना दिवाग में या कि दारू भी रखी होगी चलागया होगा कोई गाउंवाड़ा होगा ऐसे और वह मतलब बंदे है थोड़े से मतलब मैंने देखे इस टाइप कही है कि ए कालामाल दारू अच्छा मेरे को लगा होगा किसी ट्रिप में अब वह से बिचारा लट लूड का होगा है अब वह सेकेंड टाइम जब हम पहुचे न तो वह लेटा हुआ रोड़ा मैं अब यह क्या सी ने फिर मेरे गाड़ी साइड से निकाल के ले गई अब सबसे बड़ी जो मेरी गलती है ना मेरी गाड़ी में डैश कैम इंसॉल नह अब जब हमारा फिर उधर से चक्कर था ना तो भाई जो सीन था ना वो अलग लेवल का था और उसने हमारे आद पर फुला दिये एक लैपड जा रहा था जैसे हमारी गाड़ी की टॉर्च लगती है लैपड एकदम से जंगल के अंदर कूच जाता है एक रोड है मतला वह लाइगा तो अगर जानवर आएगा तो वह जंप करके ही रोड पे आएगा वह नीचे की साइड कूद के जंगल पे चला गया और वह बंदा नीचे की साइड उधर की साइड खडा ओके उसको देख रहा है लैपड को नॉर्मल जगल की साइड हा मतलब ऑपोजिट साइड यह बंदा आज जिन्दा नहीं बचेगा क्योंकि वह लैपड़ के साइज ही मतलब उसका वह इतना वड़ा था टाइगर जी लग रहा था पहले तो टाइगर है जो हम पास गए तो देखा हमने प्रिंट प्रिंट उसके लैपड़ था अब जो हमारा उधर वाला चक्कर था न उस पर ऐसे लटका हुआ और ऐसे हमें देख रहा है मतलब हम ने वहां से गाड़ी भास गाई और फिर नीरुक आप्र फिर दिमाग बहुत सारी चीजे चलने लगी कि क्या हो सकता है क्या अबी मतलब देखो नहीं कह सकते कि वह क्या था यह नहीं परंण चीज हुई है नही बहुत जादा जी भी था जैसे कहते हैं कि अनिमल्स जादा जल्दी सेंस कर लेते हैं कोई भी ऐसी पैरनॉमल अक्टिविटी या कुछ नेगेटिव एंटिटी तो तो ताइगर या लेपड जो भी था उसने कुछ ऐसी अक्टिविटी कुछ हरकत करी वहां पर नहीं मेरको ऐसा लगता है कि ना लैपड रोड पे बैठा था पहले अच्छा क्योंकि हमारी गाड़ी की जब लाइट पड़ी है तो वह उच्छल के उधर भागा है लाइट की वज़े से गया है वह मतल्ला हमारी गाड़ी आने से लिस्ट्रब हुआ है लापड तो उससे कुछ उल्ट है वह हमें देखे जा रहा है बाई बस आई कॉंटक्ट हो रहा है हाँ पतलो गाड़ी बहुत सारी चीजे आने लगगी कि क्या हो सकता है कैसे हो सकता है बही बंदा तो नहीं लूट पाट के तो नहीं है कासी सारी चीजे मतलब दिवांग में चलगी फिर मैं निकलते हैं एकदम से और निकले हम भार और सुबह आगे देखे तो वहां पर कुछ नीदा आया सा मतलब ना कोई बंदा दिखाए दिया ना मेरे वहां पर दो तीन बंदों से बोला भी तो वह समय ना मतलब अब वहां पर जो वन विवाग वाले ना वह ये इन चीजों को पेड़ पे कोई यू लटक गया चलता फिरता तो चलो समझ आता है रोड पे लेटा भी समझ आता है पेड़ पे खौन लटक जाएगा यू भाई और नहीं पेड़ पे यासे लटक भी जाएगा चलो लेकिन पहले बड़ा जीब था ये पहली बात तो मतलब मेरे को असा अपनी टारेटरी बचानी हो नहीं बचानी उवो सामने वाली कोई भी चीज को किल कर देगा भाई फिर तो कोई चालावा ही था उसका चीट अभू लेपरड भी कुछ ना भीगाड अब ये बात मेरे ना थोड़े बहुत जो मतलब तंतर वीद्यावाले बंदे उनको बता ता भाद सतबस्ट कर नहीं कुशना कुछ हाम ग़्टा अभी एक कुषन मार बहुत बड़ा कि आदा क्याला है यह क्योंत बंदा धार कर लेकिक वह नेचूरल कि अदिए का ता है क्वह सपीट इसे सादफ से शड़ numa भागते यूंधि कर्से Jeez अब आप तो चक्कर आ और जा रहे थे लगा रहे थे चकर, हम तो चकर भी ने लगाएं हम तो सीधे सीधे चले जाएं भाई यह यह शाद मेरे नेचर में है मैं पहले भी बात कर चुको जैसे कि क्या होता न कही बंदों का साइन्स होता है उन चीजों में नहीं चलता अब कहीं से आवाज आई जैसे, आप निगल लोगे, आवाज आगी साड़ी, मेरे दिमाग में आगा है यह वाज थीक इसकी, यह पता करना है, कुरोध हो गए, कि साला बना तो बनी तो बनी, कैसे आवाजी, आई गैसे, आप अड़ा उसे साथ, यह सीन था मेरे साथ, जिस भी फिल्ड में होते हो ना काफी चीज़ आपको पता लगती रहती कि भाई, अच्छा तू यह गाम करता है, एक घर यहां पर भी है, बताते है, बूत है यह यह वो है, तो हम उस घर में गए, कहा की बात है भाई, यह सोनी पत की बात है, अब हम उस घर के अंदर चले हांटेड आउस था वो, अब उस घर में मेरे को यह बताया था, कि भाई यहां पर है ना, एक लड़के ने सुसाइड कर लिया था, 15-16 साल का लड़का था, और उसने जिस तरीके से सुसाइड करावा था ना, वो बहुत ज़दा हैरान कर देने वाला था, क्योंकि, अब वो बताते हैं कि वो बहुत ज़दा पबजी खेला करता था पहले तो, बहुत ज़दा पबजी खेलता रहता था, उसका मतलब पढ़ाई में लगता था यह नहीं लगता था, फिर एकदम से उसका बहवियर चेंज हो गया, और वो घरवालों से उल्टा बोलता, घरवालों ने स सारे जगे दिखाया उसको, और मतलब बड़े-बड़े पंड़त सिर भी यह गह रहे थे कि यह जो बंदा है ना, जो भी चीज इसके अंदर है उसको जिन्दा नहीं निकलने देगी, यह पहले से ही बता दिया था उसके घरवालों को, अब काफी उसको दिखाया, डॉक्ट लेकिन कुछ उसका वो रही निकल पाया, तो काफी यह लेके गए बाला जी उस लड़के को, तो बाला जी में ना, एक पंड़त ने बता दिया उसको, कि भाई जो भी इसके अंदर चीज है ना, वो एक ना, एक को लेके जाएगी इस घर में से, और उस, जो भी उसके अंद इतनी पावरफुल चीज है, और वो क्या देखते हैं, माबाप थोड़े दिन बादी, वो वहां से आते हैं, एक दो दिन बादी, कि वो लड़का अपना कमरा बंद करता है, और यह भार से चिला रहे हैं सारे, खिड़की में से देख रहे हैं उसको, और जो बालकनी वाली स उसने पैर फोल्ड करे हैं अपने, मरने के लिए, अब सोचो वो इतना जब किसी की जान जाती है, कि इतना तकलीफ में होता है, पैर वो ऐसे सीधे कर सकता था एक मिनट में, खड़ा हो जाता, लेकिन उसने पैर पकड़ लिये पीछे से, फोल्ड कर लिये पूरे, जाना ही जाना ही जाना है, एसी क्या चीज थी भाई जो उसको परवोक कर रही थी, अब हम उसके घर में जाते हैं, और दो-तीन साल हो गए तो उस घर को बंद हुए, ये आपकी इसकी बात है, फर्स्ट पेंडेमिक की, और भाई उसकी जो एनरजी थी ना, उस घर की जो ती, मैं पह अबराट शुरू हो गई बहुत जादा, जैसी अब अनरगुसाना मेरे पसीने आने लग गए, घराट हो गई, मैं बहुत जादा टैंस हो गया, दिमाग स्लो काम गर रहा है, सोचने की, फिर मैं अंदर गया, और मैं उपर जा के देखता हूँ, एक ट्रंक था, मैंने सोचा बंद हुआ, और ऐसा लग रहा है कि गेट को किसी ने उधर की साइड से पकड लिया, और मेरी ये उंगली थी ना बस जरासी बची, मैंने ऐसे फसाई उंगली गेट खोलने के लिए, और भाई, गेट लगा भड़, और बड़ी मुश्किल से मतलब मैं वहां से भागा, बह लेकिन उसको फिर भी ना कोई खरीदना चाता है और ना कोई बेचना चाता है, ना कोई रहता है महां पे, अलगी एंटिटी है, जिसका इलाज बाला जी में नहीं हुआ कि हो बाला जी गए, क्योंकि कहते है कि हर चीज का इलाज है महां, उन्होंने साफ बोल दिया कि आप जो भी मतलब इसको जो भी सॉल्व करेगा ना वो मरेगा, अच्छा, जान जाएगी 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 जो भी करेगा, और रीजन भी नहीं पता लगा पा रहे थे, कि आया कहां से, कौन है, क्यो है, कुछ नहीं पता लगा पा रहे थे, वाफ तो भाई, जब आपके साथ वो एक्टिविटी शुरूगी तो बस गेटी बंद हुआ था या फिर थोड़ी सी रिक तो जो घुटन हो जाती है बहुत जादा दिल छोटा हो जाता है आपकी मैं दब रहूं काफी तरह डार को जाएगी चीजे मतब जैसे की अब मैं कैसे बता हूं जैसे की दस्वी का रिजल टाया था से एक दिन पहले जो फटती है न वो ऐसा फील होने लग गया अपने आपी घबरा हट बड़ा की भई मैं निकलूगा यहां से कैसे बचूग आपकी सोल पर भी उसका होगा पर आपने उसे चीर फाड़ें फिर भी निकल गए मैं निकल गया टाइम से निकल गया वहां से और अगर जाद देर वहां पर रुकते न तो हम काफी कर सकती थी वो मुझे ऐसा फील हुआ पर्सनली पता है कई चीजों को जो समझदार लोग न साइन्स बताते हैं न वो काफी चीज़ मैं बताता हूँ क्या होता देखो मेरी बास सुनो आप एक चीज मुझे बताओ साइन्स डियन साइन्स डियने पैचान सकता है साइन्स सूपर नेचरल से बड़ी कभी नहीं हो सकती भाई ठीक है आज जो हम बाते करते हैं बहुत अडवांस है आज से आप 20-30-40 साल परानी बाते जाके बोलो ये सब की कैमरे ये फोन तो भाई ये भी आपको यही बोलेगी तरह दिमाग में यह है ना फालतू की बात कर रहा है साइंस भाई टाइगर के बहुत सारे प्रिंट्स हैं कितने टाइगर है इस दुनिया में सबके प्रिंट्स अलग हैं वो किसने הק witches कि औलाए साइंस की आड़ी आप इतनी कि वह जी ने पचान सकती आ है शायद हो सकता है साइंस जो मेरा DNA वो सेम DNA बना दे लेकिन कुछ अलग से DNA इजाद नहीं कर पाएगी साइंस इस दुनिया में सबके DNA अलग है सबके फिंगर्फिंट्स अलग है तो भाई नेचर से बड़ा कुछ ही नहीं है साइंस भी नहीं है बिल्कुल भाई बिल्कुल तो बहुत सारे लोग है जो मतलब इन बातों में बिलीव नहीं करते हैं मैं उनके लिए बता रहा हूँ कि साइंस होगी बहुत बड़ी साइंस एक प्रूव करने के लिए चीजों को बहुत बड़ी हो सकती है लेकिन चीजों को डैवलॉप करने के लिए भी साइंस इतनी बड़ी नहीं है नेचर से बड़ी साइंस नहीं हो सकती अब जैसे कि एक साइंस भी इस चीज़ को प्रूव करने में लगी हुई थी की एक अपरेल में ऑमेरिका में एक डॉक्टर डप्रकन मैकडूगल तो यह ने 18 पेशंट लिये और मरने से पहले उन सब का weight करा और मरने के बाद exact सब का weight 21 gram कम था अच्छछ 보이는 बताया कि बई यह जो 12 Although यह बहुत बड़ा article है इसके बारे में भूल उन्होंने कैसे कैसे research करें निजगों पर तो और यह research उन्होंने पांग 16 साल तक continue रखा जिसमें बहुत सारे patients को उन्होंने मतलब weight करते रहे और सबका exact 21 gram जो है weight वो reduce होता था मरने के बाद तो मतलब किसी का, मतलब soul का? Soul का weight यह बताते हैं, यह किस gram है? तो इस theory के साफ से science ने proof कर देगी, soul exist करती है basically इस theory के साफ से हाँ अब जैसे science काफी चीज़ों को प्रूव करने में लगी हुए है multiverse को, physics के थुरू है यह काफी चीज़ों के प्रूव इनको बिल चुके और scientists इन चीज़ों को मानते हैं कि यह possibilities हो सकती है multiverse exist करता है, ठीक है? लेकिन इन चीज़ों को ना हमारे गरंथों में कई साल पहले भी बता दिया गया है multiverse को, अब multiverse है ना जो, वो दो, इसकी दो theory है एक तो यह है जैसे हमारा पूरा universe है जिसके अंदर एक अर्थ है, Jupiter है, Sun है, यह है ऐसे बहुत सारे multiverse है वहाँ पर अलग live चल रही होगी लेकिन एक multiverse है, जो कि timeline का वो बताता है कि exact timeline वो ही चल रही है, जैसे अभी हम यहाँ पर बैठके बाते करते हैं, हो सकता है उन सारे multiverse में भी यही हो रहा हूँ कि हम ही बैठके बाते करते हैं सेम चीज हो रही है, सेम रैप्लिका सेम शकल हमारी, सेम शकल हमारी जो बोड़ी है वो छोट-छोटे atom molecules, micro molecules से बनी हुई है और जब science न यह चीज प्रूव करी न, तो जैसे कि 10 light distance पे भी अगर same कोई atom वहाँ पर होगा न, और इसको आप move करोगे तो वहाँ पर भी वह वैसा ही react करेगा, यह physics है तो यह चीज प्रूव हो, मतलब यह चीज, इसकी exact कोई प्रूव नहीं है लेकिन यह चीज, इसकी possibilities बहुत जादा हो सकती है कि multiverse में यही सब कुछ हो रहा हो लेकिन, इस चीज को न, बहुत सारी movies में भी दिखाने की कोशिश करीगे यह ten end देखना कभी मैं न, इसको थोड़ा सा इसी करता हूँ लोगों के लिए काग भुशंडी, इसके बार में सुना है आपने क्या है बाई काग भुशंडी एक ऐसा देव है, जिसके बार में विश्णु पुरान में बहुत जादा डिटेल में लिखा हुआ है और multiverse को बहुत अच्छे से एक्स्प्लेइन किया हुआ है बताते हैं कि इसने 11 बार रामायन और 16 बार महाबारत को देखा है बार-बार टाइम लाइन में आके और हर बार का रिजल्ट कुछ और है कभी राम जीत रहा है, कभी रावन जीत रहा है कभी कौरव जीत रहे है, कभी पांडव जीत रहे है वो ऐसे possibilities हो सकते हैं जैसे मैं हूँ अब multiverse में जाके पीशे टाइम लाइन में जाके कोई मेरे पेरेंट्स को मिलने से रोख दे तो मैं पैदा ही नहीं होगा तो ऐसे चीजों को बदला जा सकता है तो यह तो एक तरीकी से multiverse में ही टाइम ट्रैवल करना हो गया कि आपका कहीं भी पहुच रहे हो और यह बहुत सब्सक्राइब क्या गया है अब एक बार क्या हुआ यह अभी कोई कर थोड़ी पाया है मतलब कोई हुमन बिंग थोड़ी कर पाया है टाइम ट्रैवल करके अच्छा इसके बार में भी एक ठीओरी है आप कह रहे हो नहीं युवन भी नहीं कर पाया इसके बार में यह कन्फॉर्म हो जाएगा हमें 2027 में इलुमिनाती के बार में आपने सुना होगा इसके बार में करते हैं भी थोड़ी देर में बाद लेकिन उसमें एक चीज का जिकर किया गया है कि एक बंदा है जो 2027 से पहले आके उसने ये चीज सारी देखी हुई है और इन चीजों को अब ये इसके फर मुवी भी बनी थी काफी सारी तो इस चीज को देखा हुआ है अब 2027 में एक जेक्ट में दुनिया को पता लगे है कि टाइम मशीन एग्जिस्ट करती है या नहीं करती ये सब कुछ थेयरी बेज़ है लेकिन इस चीज की पॉसिबिलिटीज हो सकती है फिजिक्स के थुरू आप एक लाइट जो लाइट डिस्टन होता है उससे तेज जाके टाइम लाइन को देख सकते हो अगर बेसिकली लाइट की स्पीड से जाधा कोई अगर ट्रावल कर जाता है तो बेसिकली मल्टिवर्स में जाने के लिए ऐसी जो अपने काद भुशंडी थे ना वो क्या करते थे वो लाइट की स्पीड से तेज जाके और पूरी टाइम लाइन देख सकते थे और उसको अरजेस्ट भी कर सकते थे समय को जिससे वो बताते कि 11 बार रमायन और 16 बार महाबारत को देख पाए यह चीज पॉसिबिलिडी से है आचा विश्णु पॉरान में एक चीज और लिखी हुई है एक बर जब भ्रह्मा जी उनसे मिलने आते है तो बताते हैं यह जो यूनिवर्स है ब्रह्मा का बनाए हुआ हमारा जो है तो उनके जो द्वारपाल होते हैं वो कहते हैं मेरे को विश्णु जी से मिलना है तो विश्णु जी अपने द्वारपाल से बोलते हैं जाके पूछ किया हो कि कौन से वाले ब्रह्मा आए हुए है तो वो कहते हैं मैं एकी ब्रह्मा हूँ चार मू वाला चार सर थे ब्रह्म तो चार सल वाला ब्रह्मा, तो कहते हैं, पह keeper अच्छाइना है, तो सबसे पहले ब्रह्मा जी उनक의 पर्शन करते हैं, की आपने ये बात क्यों कहीं, कि 4 साल वाला ब्रह्मा, तो वो कहते हैं वो सारे multiverse सारे ब्रह्माज को बला लेते हैं तो उसमें पता लगता है किसी के 5 सार है किसी के 6 सार है किसी का 1 सार है किसी के 2 सार है तब जाके ब्रह्माज को भी पता लगता है कि multi universe exist करता है मेरा जो ये universe है इसके अलावा भी करोडो यूनिवर्स हो सकते हैं, यह सब कुछ हमारे गरंथों में लिखा हुआ है, जिसको आज के टाइम पे जो आपके एस्ट्रोफिसिस्ट है यह प्रूव करने में लगे हुए है, चाली-चाली सालों से यह थियोरीज पे काम कर रहे हैं, और उनका भी य लिख और भी के अभी नहीं हो है किसी भी सांटिसों नहीं हो नहीं भोला है कि ऐस यह सब कहना है, से कहना है कि लिख पॉसिबिलिटीस हैं ऑर infakts सांटिस्ट्स नहीं तेlor ETFals के प् पूरोफ कर दिया है, ऐ हाँ, DEAL TO sacrific traditional एए है like principle नहीं अभी यह बर्बली ही अपने सून आो इसका जो क्रिएटर है, उसने अपनी इडिन्टी रिवील नी करी है, बडों कहते हैं कि वो टाइम ट्रावलर है, क्योंकि उन्होंने ऐसे ऐसे एपिसोड्स क्रिएट कर दी हैं, जो आज की डेट में अब वो चीजे हो रही हैं, 2015 में, 2017 में कुछ ऐस चीजे हुई हैं, जो उन करोना वाइरस, उसमें एक चीज और बता है, आपको पता है, एकदम से एक एपिसोड था, जो 2005 में आया था, उसमें एक आदमी के पास कॉल आ रही है, और वो कॉल पर उसको बता रहा है कि आपको पता है कि अब थोड़ी सी पूरी दुनिया के अर्थी वस्ता खराब होने क्योंकि इंडिया ने पागिस्तान के ओपर नुकलियर अटैक कर दिया है, अच्छा, हाँ, दोजार चॉवीस में, तो भाई, यह प्रिडिक्शन कितरा सही होता है, कितरा गलत होता है, भाई, सिम्संस के तो आज तक सारे सही होते हैं, मतलब जो दिखाएब जो है, मतलब मै मतलब जब शॉक्ट होगया, कि जब मैंने डॉलन ट्रफाला देखा तो आप वह एक पिक लगा दे रहा है, कि वह सीडियों से उतर रहा है, और जो पीछे जो ओडियन्स कडिये ने, इसके हाफ में जो पेपर है, वह भी सेम है, और स्ने हाथ भी हिला है, सेम, सेम, यह ने न बाई, यह तो अलगी चुझे है, ढूब लो, कौन है, किसने बनाया, Simpson, यार, कहा बैठा है, बाई, बता यार, वो कौन है, भाई, यह भी है, इन फैक्ट जो भी एक नया प्लैटफर्म ने आता है, Thread, यह भाई, Thread का जो सिंबल है, बताते है, इसको इलुमिनाती ही ओन कर इलुमिनाती की थोड़ी बात करते हैं, आपने कुछ रिस्वर्च करी है, जो इंटरनेट पे अवेलिबल नहीं है, कुछ ऐसी बात है, आप जानते हो, थोड़ा बताओ, आप बता रहे थे कि आपने कुछ ताइम पहले कुछ रिसर्च किया था इलुमिनाती के बारे में, और अब वो कल रहात ही मेरे साथ ऐसा हुआ है, अच्छा, बताओ थोड़ा डीटील है बताओ, देखो मैरे न, असे दो साल पहले इलुमिनाती के उपर पूरी वीडियो बनाई थी, कि इलुमिनाती का जनम कैसे हुआ, इलुमिनाती सोच आई कहां से, कल मैंने फिर से थोड अभी ऐसी चीजे डीब बताई गई थी इलुमिनाती के बारे में कि शैतान का कैसे इसके अंदर इंवोल्मेंट है, वहां के लोग शैतान को कैसे पूछते हैं, लेकिन कल इलुमिनाती के बारे में जो अब इंटरनेट पे लिखा हुआ है, वो सारा का सारा चेंज कर दिया सिर्फ लिखा हुआ है कि यह एक मिथिकल चीज है, इलुमिनाती एकज़ेस्ट करती है, लेकिन वो लोग सिर्फ और सिर्फ अजादी से जीना चाते हैं, बस यह लिखा हुआ है, अभी के टाइम पे इलुमिनाती के जो मेंमर्स हैं, वो सरकार से, नॉर्मल लोगों से, लोगों से दूर रहके, अपने खुद के फैसले लेके जीना चाते हैं, तो इलुमिनाती के बारे में शुरू से बात करते हैं, थोड़ी थोड़ी डिटेल में, अब इलुमिनाती का जो जर्म हुआ था वो जर्मनी में हुआ था, येरॉप में, अब एक प्रोफेसर थे, ज ये सोच लेके एक इलुमिनाती का जनब हुआ, और उसने सबसे पहले अपने ही जो प्रोफेसर था जिस कॉलेज का वही के पांच स्टुडेंट के साथ फर्स्ट मीटिंग गरी थी अपने घर पे, उसके बाद बताते हैं कि एकदम से इतने जादा बढ़ते चले गए, इसक इसके एकजिस्स करता है क्योंकि इस पर कई केस हो रखे हैं, क्योंकि वो इतने जादा परेशान आ गए थे इनसे कि इनको ने मतलब देश से ही निकालने का फैसला कर लिया था इलुमिनाती के जो मेंबर्स थे इतने जादा परेशान आ गए और इनकी जो मीटिंग थी सुषाइड करना है आप अगर जीवन से कुछी है तो मर जाओ यह थी लेकिन अब मैं आपको एक चीज बताता हूं आज अचाही बता हो अगर ऐसा था तो आज की जो बड़ी-बड़ी सेलेबिलिटीज के नाम आरे हैं इलुमिनाती के साथ वो क्यों आरे हैं जतना हमने सीतन बाइबल पड़्ी-बड़ल है सेटन बाइबल अलग बाइबल है यह शैतान की बाइबल है क्या वाथ वो सके रूवल्स है अब बेसिकली है ना यह सब एक लोगों को दिखाने के लिए मेरे को ऐसा लगता है जहां तक मैं डीपली जा पाया हो सकता है भाई मां गलत हूँ क्योंकि जब एतनी सीक्रेट है सोसाइटी देखो इलुमेटरी एग्जिस्ट करती है एक फैमिली का भी नाम आता है विलियम्सौ रौफश्चाइजड फैमली उसकी नेट वर्त पता है आपको थिट्रिएलियन बोला मिंजाराएबर सेटो वहें सारे ही जतना पैसे है कितनी पिर कंट्रि में गहिंग हैं अभ ही सब Зबसे अमीर आमी हमारी नजरों में तो यह अगर सब इनका पैसा भी कई जगह लिखा हुआ था मेंशन हुआ था और यह चीजों के भी काफी जादा प्रूफ दिये गए है कि जो अमेरिका और रशिया का जो प्रेजिडेंट है ना वो पहले इनके घर पे जाके शपत लेता है उसके बाद जाके प्रेजिडेंट को हाउ कर सकते हो तो बताते हैं यह फैमिली सबको करजा देती है पूरी जो देश है ना वो इन ही के इसारों में चल रहा है चाहिए वो वर्ल्ड वार वन हो वर्ल्ड वार टू हो और इनको जो चला रहा है इनको जो और दे रहा है वो डारेक्ट और डारेक्ट शैतान है अच्छा अब मैं बदाता हूं इसका सैटन अब आपने ये सुनी एक थेओरिकल चीज जो कि इलुमिनाती के बारे में अपने हर जगे सुना होगा कि इलुमिनाती की सोच क्या है इलुमिनाती किस लिए है क्या है लेकिन इससे कोई प्रॉफिट नहीं लगारा मैंने जो सुना ना मतलब मैं इतना साओधानल कि जाता हूं कि क्या है इसकी नहीं सकता है अब मुझे दो वाई अपनी सुच वाई अचाय कोई पी सोच रखे हैं आजस मानू चाहे मानू चाहे मतुम। मैं जैसे मर्जी रहूं। कोण अमेरोगने आ रहा है बाइकॉन टोगने आ रहा है। सभी बात है। यह रणाज के टाइम पे। इसके लिए इतनी बड़ी एक संसा खोल लेगी लुमिनाथी यह सब करनी क्या जो रहत है। चाहते कहें, कंक्लूजन कहें इसकी चीज होगा। यह बटा डिटेल में जब मैं गया ना सैटन बाइबल में लिखे है इसकी चीज़े। अच्छा। अब इसके अंदर जो भी टॉप आर्टिस्ट है ना वो जुडएवे है। और इस टम सबसे टॉप पे जो नाम चल रहा है ब्योंसे है वह। अच्छा। भाई यह जो बंदी है ना यह इतने तगड़े लैवल पे इलूमिनाती को इस टम प्रमोट कर रही है। अपर ली। हर स्टेज शो पे। हर स्टेज शो पे। और अलाग लैवल पे यह चीजी लेगे जा रही है। और जब यह स्टेज परफॉर्म करती है ना तो आप देख सकते हो कि साफ-साफ डीमन का चहरा इसके चहरे पे दिखाई देता है। और यह रील बहुत दा वाइरल हो रही है भी। अब जैसे आपने जॉय बादेन का बताए ना की वह काफी वाइरल हो रही है उसके यहां से चीजे निगल रही है, अशी सेम इसका है। कि यह रील नहीं है, कि यह डीमन है, कि है रीवन। क्या होते है ना मैं बताता हूं आपको क्या होता है। अब जैसे इलुमिनाथी को कोई एक थेयरिकल सारी चीजे बता रहो भाई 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 अब इलुमिनाथी को कोई चाहिए। लाइक कोई भी सेलिबरिटी तो वह सेलिबरिटी रियल में एक्जिस्स नहीं करेगा उसके बाद उसकी क्लोन रेपलिका बन जाती है। जो इलुमिनाथी के अकॉडिंग चलेगी। इलुमिनाथी उसकी रियल सेल्फ को पहली ले लिया है, capture कर लिया है। वह इस दुनिया से मेशा के लिए जा चुका है। बहुत बड़ा कॉमेडियन था डेव करके। अब उसके बारे में देखना कि वह आठ साल के लिए एक्दम से गायब हो गया। और अभी रिसेंटली वह एक डेट साल से आके इतने इंट्रिव्यूस दे रहा है कि मेरी सोल मिरसे लेना चाहते थे, यह लेना चाहते थे। उससे एक 300 million dollar का contract sign हुआ था कि 50-50 एक production house का, कि 50-50 हम रखेंगे और वह बताते हैं वह भी production house illuminati on करता था। जब वह 300 million आ गए तो उसको बोला गया कि तिरेको सिर्फ 1.5 million dollar मिलेंगे और कुष नहीं। तो उसने बोला मैं तुम्हें expose कर दूँआ यह कर दूँआ तो उसके बाद उसने यह चीजे रखी सामने कि यह मिरसे बोलना चाहते थे, कि मेरी सोल खरीजना चाहते थे, मिरसे contract sign करा रहे थे, यह सब चीजे सामने रखी गई। आठ सालों तक उस बंदे का पता नहीं चला, वो आठ साल बाद आके सब चीजे बोल रहा है और धीरे-धीरे करके एक-एक चीज यूट्यूब से हर जगे से हटवाई जा रही है, अच्छा, यह जिन्होंने record कर ली थी ना, सिर्फ उनके पास हैं यह चीजे, इंटरनेट से उस हिसाब से हम बात कर सकते हैं, वो basically clone नहीं है, कोई human है, जिसके उपर Joe Biden वाली की बात कर रहा है, जिसके पास Joe Biden का mask है, face mask यह तो बन सकता है, यह तो बनी रहा है, mask ठीक है, उसे as a clone ही कह रहे है, फिर, Instagram page है, वो ना सब की बताता है, जैसे अभी यह Simon करके जो बंदा है, तो America's got talent, सब judge करता है, उसकी एक photo viral हुई कि यह कुछ time गायब था, अब वापस आया है, तो यह वो नहीं है, उसका clone है, जो आप बात, जो Biden है, वो भी एक clone है, जो भी कोई जाएगा ना, वो एक दो साल के लिए गायब हो जाएगा, उसके बाद उसका कोई ना कोई मतलब, या फिर कोई ना कोई उसका ऐसा चीज़े आती है ने सामने, अब बेसिकली बात करते है, सोल की जो हम बात कर रहे हैं, अब थोड़ा सा सूपरनेशनल चीजों पर आ जाते है, जो सूपरनेशनल थियोरी है, जो सैटन बाइबल में लिख्खी हुई है, हाँ वह उसके बारे टक्कर दे सकता है, तो वो सिर वो सिर लूसिफर है, और कोई नहीं है, तो जो एडन ओफ गाडन था ना, गौड का, वहाँ पर उसने हुमन्स बनाए, फर्स्ट हुमन, इव और एडम, उसने उन सब को बताया, कि जो एडन ओफ गाडन है न, इसके अंदर एडन ओफ एपल ह ये नहीं खाना बस, इंसान को, और बाकी सब कुछ चाना है, क्योंकि इनसान भी जो उसकी मतलब एक क्रेशन थी, और वो देखना चाता था, un sein को पास डिमाफ नहीं दे न चाता था, क्योंकि जैसे हिंसान के पास डिमाफ आया गा उसके अंदर चलाकी, बहैमानी, ये सब जाजेंगे और वह भगवाद चाहता नहीं था गॉड नहीं चाहता था वो तो लेकिन लूसीफर का दिमाग शैतानी लूसीफर स्नेक के रूप में आता है स्नेक बनके आता है और वह मजबूर करता है उनको वह एपल खाने के लिए अच्छा तो वह एपल खा लेते हैं अब यह बात गॉड को बता लग जाती है तो वह इंसानों को धरती पे फैक ही देता है अड़न ओफ गाडन से लेकिन वह लूसीफर को इतने गुस्से में फैकता है जिससे कि सीधा लूसीफर बताते हैं कि मतलब जब वह यह नजारा हुआता है तो असा लगा था कि पूरी कोई गलेक्सी तूटके गिर गई हो अच्छा तो बेसिकली गॉड और सेटन की लडाई लडाई नहीं हुई थी गॉड और सेटन यह उसका बेटा है हाँ सेटन जो गॉड गई तो बेटा है फर्स्ट तो वह उसको इतनी जोर से फैक्त हैं कि वह धरती के इतनी नीचे जाके आल राइड उसको हेवन चाहिए तो यह इलूमिनाती की बेसिक थियोरी है जिसके उपर और यह लिखी हुई है आपकी सैटन और वाइबल के अंदर की वह वार करना चाहता है गॉड से इसलिए वह उसको जादर से जादा तयारी चल लगी है अब जैसे की वह क्या करता है अ हम जैसे बैठे हैं हमारे कितने फॉलवर है क्या है अब कोई टॉप नौच आर्टिस्ट जो है यह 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 कितने लोगों को ला सकते हैं इलूमिनाती के अंदर तो इसलिए वह पैसा और शौरत देता है बे हिसाब पर भाई देखा जाए तो एक सूल क्या ही बेगाड लेग पर प्रमोट नी करते ना उसकी बात करते ना को कुछ सब गया है आप खुल के प्रमोट हो रहा है भाई आप शोज में देखो दबा के साइंस चल रहे है इलुमिनाती का साइंस यह पता हो अपको कि एक इसमें जो एक आँख दिख रही है यह साफ साफ डैविल का साइन है यह डेविल का साहिन है और डेविल का जो पैट होता है यह है उल्लू यह मेरे एक दोस्त के साथ हो रखा है वो भी बहुत अच्छे लेवल का टी-सीजी का आर्टिस नाम नहीं ले सकता है तो उसने भी मुझे बताया कि आपके घर के बारना दो उल्लू वाइट कलर के आपके बैठे लग जाएंगे तो समझ लेना आपको इल्लू इमिटेशन आने वाला है अच्छी हो रहा है और ड्रेक के तो ब्रैंड का वही उल्लू है और उसका भी हर गाना चलता है जो अगानी आप सोचो ना कि टॉप नोट जो आर्टिस्ट है क्यों कही ना बार-बार बोलू कि भाई आप यह करते हो यह करते हो आप वह गयार मेरी इमेज यही पोट्रे हो रही है मैं नहीं करूँ आज के बाद यह लेकिन फिर भी वही कर रहे है और सबका कही नागए निकल रहा है इल्लूमनाथी से आप इस बात को डिनाए नहीं कर सकते हैं यह भुछ पावरफु एक एजनसी है जो की इस टेम पे रूल कर रही है वर्ड को और बताते है कि कही ना कही हम डारेक्ट अंडारेक्ट से हम कहीन ना कही इंस्पार हो चुके हैं हमारे कर्मों की एस से हमारी चीजों की विज़े установ city और वही चीज हुए जा रिये को नहीं चाहिए थी तो इलुम यह जो यह सैटन है यह अपनी एक आर्मी तयार कर रहा है गौड से लड़ने के लिए यह बेसिकली यह बहार का कल्यूग वाला कॉंसेप्ट है कि वह कल की अवतार है कल की आ चुका है वह अपनी आर्मी तयार करें फिर कल की अवतार होगा वह चिरन जीवियों के साथ उनका अंत करेगा तो यह वहां की थियोरी है बेसिकली लेकिन इन सब बातों के दोरा ना मैंने इतनी जो श्टड़ी करी है यह तो मिरे को पता लग गया है कि जो सबसे उपर है ना भाई वो हमारा सनातन धरम है बिलकुल भाई वो उसमें तो कोई शक है ही नहीं और साइंटिस्ट जो चीजे सोच भी नहीं सकते ना यह दो दो चार चार हजार साल पहले लोगों ने इसको कर दिया है पंचांग लगेगा सूर्य ग्रैन होगा अज अब एश्ट्रोनोंट के तुम देख के बताते हैं आच अच अच यह लगेगा यह एक मिन भाई तो अलगी चीज है भाई दीपली गुसा जाए ना इन चीजों में तो अब दिमाग चल जाएगा अब मैं यही तो बता रहा हूं कि अब जैसे कि ना यह भी का जाता है जो हमारे सादू मातमा थे ना जो बहुत पुराने थे वो इस चीज पे भी विजए मौत के उप पड़ना चक्रास के बारे में कुंडली जागरित करना जो साथ चक्र होते हैं इससे आप ऐसा लिखा हुआ है कई वेदों में कि आप इससे मौत के उपर भी विजए पा सकते हैं भाई कई तो ऐसे साधू है जिन्होंने अपना शरीर वैसा ही मैंटेन कर रखा है वो होंगे सौ दो सो साल के पर शरीर उनका आज भी जवान है मंत्र चेंटिंग के थुरू आप है ना ऐसे सी वाइब्रेशन को ऐसे सी एनरजी को एक्टिव कर सकते हो ना जो की अभी जो हमारी आखों के आगे परदा लगा है ना इसका नाम है जिसको हम बोलते हैं कि हम फिल्टर लग करके मेडिटेशन के थुरू ही हटा सकते हैं वैसे आप इस पर विजय नहीं प्राप्त कर सकते हैं और उसके बाद आपके लिए ये दुनिया बिल्कुल अलग हो जाएगी बहुत अलग कई चीज़े आपने देखी हैं देखो मेरी बात सुनों मता सारा दिमाग का ही खेल है आप इन चीज़ों में ज्यादा गुसोगे न तब आपको समझ महाएगी कि आप फोकस से बहुत कुछ चीजे प्राप्त कर सकते हो जहां पर हमारी मिलिटरी इंडियन आर्म फोर्स जो स्नो भूक्स होती है वो पहन के भी नहीं चल पाते हैं वहां बाबा ऐसी बैट के बाई वैसे सोच ने जाएं तो कितना कोच है भाई है वह हैं हमारी जो सोच है न वो कहीं डिन खरती भाई पैसा कुछ निये कुछ भी एक मिनट मेना एक बंदा नॉर्मल जिससे अपना घर नी चल रहा है वोग मिनट में श登録 मई गर दिश चलाए तो देश चाहराए तो बहुत कुछ है जो हमारी सोच से बहुत परे है भाई यूनिवर्स बहुत बड़ा है हम कोई उकात्री है वो भी नहीं है अगर यूनिवर्स से कंपर करें तो अर्थ एक डॉट है इसके पीछ नहीं है जब बहुत कोई नहीं नहीं है इसके पीछे तो ब्रहमा विष्नु मेश ही लड़ चुके हैं सही है यह लिखा हुआ है उनकी वी लडाई हुई है वह भी इस चीज को नहीं बता पाए मतलब जब ब्रहमा जी और विष्नु लड़ रहे थे एक डॉट के कि इसका अंत कहां पर होता है तो ब्रह्मा जी कहते हैं जूड बोलते तब यह थियोरी भी निकल के आती है कि ब्रह्मा जी की पूजा क्यों नहीं होती आपको पता है वह यही रीजन है क्योंकि उन्हें जूड बोला कि उनको पता है तब जो डॉट शुन्य है शुन्य है यान करेंड करें हम चीजों को तो जाधा बड़ी है पबलिक के लिए भाई पता है एक किस्सा बताना भूल गया आपको जो किस्से ने मेरे को काफी दिन परेशान करा था एक तो भाई 400 प्लस लोकेशन साड़े 400 प्लस लोकेशन हो चुकी है दिमाग में बतलब यह लगा लोगों ने सुसाइड किया हुआ है कहां पर है यह मोर्नी हिल्स में बाई चंदीगड से 30-40 किलोमेटर उपर हिल्स के उपर और हर्याना में लगता है मोर्नी हिल्स एक टूरिस्ट डेशनेशन है वहां पर पहला एक ऐसा पेड़ है आपने मुवीज में कहीं पर भी ड्रावने से ड्रावना जो पेड़ देखा होगा ना वो उसके सामने बच्चा है आप उस पहले जाओगे ना उस पेड़ को देखते ही आप कोगे कि भाई और बताते हैं कितने हजारों साल से हैं वहां पेड़ और उस पेड़ की जड़ों में से भी दूसरे दूसरे निकले हो हैं तो वहां पर नीचे है ना मतलब अब आप दोगों को बताते हैं कि सुसैडल थॉट्स आतीया आते हुए गाउं के बच्चों ने गाउं की औरतों ने वहां पर सुसाइड करा हुआ है और उसके इसको और वहां पर आप जाओगे ना बस बच्चों के कपड़े जूते जो भी वहां पर सुझाड़ करक्था ना उसका सारा समान लाके वहां पर रख देते हैं गवाले वही चीजे बढ़ी है multiple पूरे पेड़ के इर्थ इर्थ सिर्व और सिर्फ बच्चों के कपड़े बच हुआ है तो बच्चे और औरते ही करें आदमी नी कर रहें यह कैसे सिस्टम है भाई बताते हैं कि जो उसके उपर जो पिशाच है ना वह बहुत जादा श्ट्रॉंग है हमने एक बर अपने पहले वाले पोड़कास्ट में बात करी थी बेताल की एक तो बेताल था जो पिश जादा पावरफुल एंटिटी होती है और बताते हैं कि कई मतलं हर एंटिटी करें एक टाइम होता है एक टाइम प्रिट होता जैसे भूत होता है उसका कुछ टाइम पर हुए जबता उसको मोक्ष नी मिलता और धर्ति पे रहता तके बाद वो चला जाता है यह इसके energy जो होती है जो ही थ्रो करता है ये उस area के अंदर आपकी thoughts के साथ खेल सकता है अच्छा अट्रक्ट कर सकता है आपको बुला सकता है वो है उस पेड़ पे और इसकी बच्चों और और तों से ही attraction है हां ये females को ज्यादा attract करता है और जब female ज्यादतर जो females हैं वो अपने और ये लाइक अभी जैसे मैंने बता है न कि लूसीफर की तरह है कि ये वो अपनी आर्वी बनाता है ऐसी कहते हैं कि ये अपने पास बूलाता है सबको और अपनी एक चोटी सी सेना त्यार करता है अपने उस को प्रेक्ट करने लिए अपने area को तो वहाँ पे multiple souls exist करती है इ अब उस टाइम पर ना मैं इतना जादा इन चीजों में घुसा नहीं था मतलब जाता था मैं अंटीट पेस पे लेकिन मेरा वो बलीव सिस्टम उतना जादा नहीं था कि मैं हार्ड कोर ये मान लू की घोस एजिस्ट करते हैं अब हम आपे गए अब हम आपे जाके देखते ह जो मेरा टीम मेंबर राकेश ये मुझे बोलता है कि बिया फिलिंग नहीं अच्छी हारी मुझे मुझे क्यों क्यों मुझे ऐसा लगा है कि टहनी के ओपर से ना कोई एक ब्लैक शड़ो गई है और इसके मुझे ये बात बोलना मतलब मेरे लिए नॉर्मल नहीं है क्योंकि ह जाते हुझना है इसके के अधि लिए राक ती नहीं के इस सोच रखे जाते है कि अपहस की न ग Bizके ना नहीं रही कि नो देखर के नहीं मुझे आना और आ रहने हैं पेटिमित Director तो कोई आई नहीं नहीं जैसे मुवियों दिखाते हैं कोई दर उदर हुआ तो आतमा भी उसे ही पकड़ेगी जो केल लगाया लेकिन भाई आप मतलब यूनिटी में ही जादा पावरफुल हो सकते हूं ना आपका औरा जब वह औरे के साथ केलेगी तो आपका औरा भी इक स् है मेरी तरफ और भाई मेरे ही वहां पर तोत्ते फेल होगे मैं एकदम से पीछे उड़ता हूं मेरे मुझे गालिये निकलती है दर के मारे ओब ऐसे कुछ एक बार बोल दो कैसे क्या रिएक्शन था प्रॉपर प्रॉपर मारो जैसी एकदम से बढ़ा मैं आगे और एकदम स कोई चीज में हो बार तरी बैट यही निगलता भाई बंदे के मूसे बिलकुल भाई मेरी भाटा गई लिटरली वहां पर मैंने का भाई यह क्या हो गया अब होटल जो हमारा था था वाकिंग डिस्टेंस पर इदा 200-300 मिटर और दूर दूर तक भाई कोई होटल भी नहीं एक guest house है बस और इधर की साइड सीधा गाउ है वो जहां से उसीन होते हैं भाई ओटल वड़ा आयाद कची मींद में करा भाई यह कहां थे आप भाई वो ऐसा हो गया जैसे करा आप वहां थे पेड़ के पास करा जूट बोल रहे हो आप मैंने जूट क्या बोलने यह वीडि इस टाइम पर आप दो जाओ, दस जाओ, बीज जाओ, आप मेंसे एक तो वही रहना था अरे तिर मना अच्छा मना पर तो किसमत वाल है भाई है भाई हम फट गई थी मतला भाई प्रॉपर डर का मौल था और एक यही ऐसी लोकेशन है साली मैं जहां पर दुवारा जाना भ अगर मेरे को इतना होटला पहले बोल देता तब नहीं आते हैं तो तो तोड़ा गुद्दा कम हो जाता है उसने बोला कि दुबारा जाना मत यहां पर अपर जाओ बोला कि अगर तो भी आप पर कारवे हो सकती है जाना मनाय वापर बाई एक ओटा वाले होटल की बता रहे भाई ओफिशिली बहुत सारे वैसे तो आप मारोगे ना सर्च मसूरी में सवोय होटल और जगे जगे पे अलग अलग गोवा के इंदर एक होटल जगे जगे पे अगर आप किसी को बता सकते हो ना कि इंडियास मोस्ट हांटिड होटल तो आता है ब्रिज राज भवन कोटा के इंदर है और दिन में तो आप जाओगे ना पर पहले आप देखके मतला पागल होगे इतनी ब्यूटिफुल जगे है वो साथ सी चंबल नदी बहरी है उनके गार्डन के पास से होटल की और होटल वहां से लगता हुआ है और पैलेस है बहुत बड़ा इसकी स्टोरी है कि ब्रिटिश ऑफिसर का पालेस था है नाइटीन जीरो सेवन में जब हमारी पूरी क्रांटी छड़ी थी थी ना कि अंग्रेजों को जब भगा रहे थे तो यहां पर कई हमारे इंडियन्स गुस्ते हैं जो क्रांटी कारी थे और वहां पे सारे ब्रिटिशर्स को मार देते है जिसमें उस ऑफिसर को भी मार दिया गया था उसके बाद से बताते हैं भाई वो वहां से अब तक नहीं गया है और मेन गैलरी के अंदर अभी भी उसकी फोटो लगी हुए है और रात को वो प्रॉपर दिखता है आप होटल के रिव्यूज चेक करोगे ना तो रिव्यूज की ने लिखावा था कि मेरे हजबेंट ने इतनी ज्यादा ड्रिंक कर ली थी और वो सो रहा था और मैं पूरी रात बस उसके पास बैठी रही क्योंकि उसके सर के पास एक ब्रिटिश ऑफिसर प्रॉपर ड्रेस के अंदर अपनी खड़ा हुआ था और वहां से हिला ही नहीं और वो सी को देखे जा रहा था ऐसे से रिव्यूज आपको नहीं किलेंगे ना गैलरी में चल लेगी आवाज आती है किसी को छत पे दिखाई देता है सिक्योरिटी गाड के बास दिखाई देता है और सिक्योरिटी गाड के भी रिव्यू है कि अगर हम रात को यहां पे सोत यह जाओंगा लेकिन अब वाँ अब क्या दा उस्टाम मैं उनसे बात भी कर ली थी कि मैंने शूट करूगा उपने कोई दिक्कत नी यह नहीं है अब मैं उनसे बात करी तो वो शूट की परमिशन नहीं दे रहे है अच्छा कि होटल में शूट महीं कर सकते हैं आप आओ स्टे करो अब इस्टे तो हमें क्या है नहीं बाई में तो हमें शूट करना था तो सुनी लिए नहीं देखना खुद एक्सपीरियंस करना रिकॉर्ड कर राए अब अब देख भी अब जैसे कि मैंना आपको इस वाली ब अब जैसे बढा रहा कानी सही बात फिर मजा नहीं दो उस चीज का लोग भी कहते हैं प्रमान क्या है परमान क्या है आज गल तो लोग परमान वांते हैं वाई लेकिन मज़ा आगया इस एपिसोड में इसमें हमने कितनी सारी बाते कर ली और कितनी इंट्रेस्टिंग बात अब परमनेंट हो गए हमारे दिल मिल चुके हैं आपसे तो सही है बाई लेकिन हमने जो चौथा एपिसोड प्लान कर रहा है वह इस सेट अप से अलग जाकर और बाई यह करवा के रहा है यह तो होने वाला है जो हमारा प्लान है आपी सारी चीज़े आपकी वो रहती है पै बाई देख रहा है बाई दिखा दो चुछ हो जाए चाहिए दन बात है तीक है मैं आपकी थोट्स चेंज करना चाहता हूं बेसिकली बात सच यह है आपका बड़ी बात ही बोलता आपका और बहुत जादा डेवलप हो जाएगा आप ताइगर को इतनी क्लोज लिए अगर देख लें फिल कर लोगे आपकी थोट्स चेंज हो जाएगी अब इस बात का पर कोई साइटिफिक तो दे नहीं सकता अब भाई तुम सामने मौत दिखा देगो तो और चेंज हो गई बहुत बहुत का मतलब जब है आप पैदल हो वहाँ पे ठीक है लाई तो मजाक की बात ह पर लेकर डेफिनेटली भाई बहुत मजा आएगा बहुत बहुत जादा भाई बहुत और जो अगिलावी पॉड़िकास उसमें बहुत तगड़ी बाते होंगी नए नए खुलासे होंगी जो मेरे हिसाब से अब तक नहीं होगा है जादा बड़ी बात निकरते सीथर एक्स बटन यहां पर आ रहा है आप सब्सक्राइब कर दो और भाई जो हैं इंस्टाग्राम पे रेगुलर होरर कॉंटेंट होरर रिलेटेड रिल्स होरर मिस्ट्रीज अब थोड़ा सा मैंने चेंज कर लिया है क्या अब क्या नहीं हरार माहादेर की रिल्स आदा डाल रहा हूं भाई वो तो ही कॉंबो है ना पैकेज है ना तो अच्छी अच्छी बढ़िया इंट्रेस्टिंग रिल्स के लिए भाई को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो इनके इंस्टाग्राम का डिस्रिप्शन में लिंक है जाओ सीधा जाकर आप फॉलो करो यूट्यूब पे सब्स